मुजफ्फरपुर के पूर्व विधायक विजेंद्र चौधरी किसी पहचान के मोहताज नहीं है। आज वो Maha Khabar से बातचीत करने के लिए मौजूद है इस समय। विजेंद्र चौधरी जी, सबसे पहले आप बताइए कि आपका पॉलिटिकल कैरियर कैसा रहा और अभी कहाँ तक है?
देखिए, 1974 में छात्र आंदोलन हुआ था। उसी समय से हम सामाजिक कार्यों में, राजनीतिक कार्यों में रुचि लेने लगे और उस समय से ही हमारा पॉलिटिकल करियर शुरू हुआ है। और इस बीच में राजनीतिक क्षेत्र में चार बार एमएलए बनने का मौका मिला, दो बार निर्दलीय, दो बार पार्टी से, और वो सिलसिला आगे चल रहा है। मुजफ्फरपुर शहर में हम पंचानवे में पहली दफ़ा चुनाव जीते थे, तो हम 2010 के चुनाव में कुरहनी लड़ने चले गए। उसके कारण ही यहाँ के लोगों को बड़े कष्ट हुआ कि भाई हमारे क्षेत्र को छोड़ के कहाँ चले गए, और उसी में हम फिर पंद्रह में लड़े तो चुनाव हार गए। यहाँ की जनता ने हमको नहीं हराया है, यहाँ के लोगों का तो सम्मान मिलता था। जो हमसे त्रुटि हुई कि हम कुरहनी चले गए, उसके कारण लोगों का नाराज़ होना स्वाभाविक था। और अभी हम कांग्रेस पार्टी में हैं और पार्टी में हमने आवेदन दिया है चुनाव लड़ने के लिए और ये सिलसिला चल रहा है।
ये सिलसिला जारी है तो विजेंद्र चौधरी जी ये बताइए, मुजफ्फरपुर में मुजफ्फरपुर में जो जल जमाव की स्थिति है और जो ड्रेनेज सिस्टम है वो काफ़ी लाचार है, सुधार अभी तक नहीं हुआ है। उस पर आप क्या कहना चाहेंगे कि सुधार होगा, कब तक होगा, क्या कहेंगे?
देखिए, चार बार हमको जीतने का मौका मिला यहाँ से और हमने इतना हजारों हजार गलियों का निर्माण कराया, वेपर लाइट से लेकर नया युग हमने शुरू किया शहर के सजाने के लिए, और इसीलिए यहाँ के लोगों ने इंडिपेंडेंट भी जिताने का काम किया हमको। लेकिन 10 साल का जो गैप है, 10 से लेकर के 19-20 तक का, नगर विकास मंत्री बने हैं सुरेश शर्मा जी जो हमसे जीते हैं, और मंत्री होने के बाद बावजूद भी उन्होंने कोई काम नहीं किया। ज़मीन पर धरातल पर सारा शहर परेशान है, बर्बाद हो गया, कितने घरों में पानी घुस गया, उद्योग धंधे बंद हो गए, दुकानों में करोड़ों का संपत्ति नष्ट हो गया। लेकिन उनका ध्यान कोई केंद्रित नहीं रहा, इसलिए कि उनको ये समझ में आता है कि भाई शहरी सीट है, हम पार्टी की जिस पार्टी से चुनाव लड़ते हैं उस पार्टी को वोट जनता देगी, काम करे या ना करे। ये बड़ा दुखद है। नगर विकास मंत्री बनने का अवसर मिला था उनको, एम्स चला गया दरभंगा, हवाई जहाज़ चला गया दरभंगा, यहाँ से रेलवे कारखाना चला गया, स्मार्ट सिटी में नीचे, सबसे नीचे नंबर आ गया। तो ये सब इनकी उपलब्धि रही है, जिसके कारण जनता नाराज़ है और इस बार जनता तैयार है वोट डालने के लिए उनके खिलाफ में।
अच्छा विजेंद्र चौधरी, आपने अभी बात की मुजफ्फरपुर के जो मुजफ्फरपुर स्मार्ट सिटी की आपने बात की, ठीक है। आ, आज के जो युवा हैं वो चाहते हैं कि वो कल होके पढ़ाई के साथ साथ उनका खेल का भी विकास हो। तो विजेंद्र चौधरी जी, आप अगर विधायक चुन के आते हैं फिर से, तो आप युवा में पढ़ाई के साथ साथ खेल का विकास कर पाएंगे?
देखिए, खेल ही नहीं, स्वास्थ्य की व्यवस्था भी ठीक होनी चाहिए। स्वास्थ्य के लिए जो दिल्ली जाते हैं, दुनिया, देश के दुनिया भर के देशों में जाते हैं या देश के अंदर बहुत जगह चेन्नई जाना पड़ता है, बेंगलोर जाना पड़ता है, तो यहाँ ऐसी व्यवस्था होनी चाहिए हर क्षेत्र में।
जी, चमकी बुखार में मैं देखा मुजफ्फरपुर में काफ़ी लोग परेशान थे। जी बताइए।
तो इसलिए हमारा मानना है कि हर क्षेत्र में मुजफ्फरपुर उत्तर bihar की राजधानी है, आर्थिक राजधानी भी है, राजनीतिक राजधानी भी। तो इसको डेवलप करने के लिए हम लोग को जितना ताकत मिलेगा विधायक के रूप में, उस ताकत का इस्तेमाल करेंगे। लड़ाई जरूरी होगा तो लड़ाई करेंगे, नहीं तो अपना प्रभाव से यदि सरकार पर दबाव डाल सकते हैं तो वो करेंगे, लेकिन मुजफ्फरपुर का विकास करवाएंगे।
तो इस बार क्या लगता है आपको कि मुजफ्फरपुर स्मार्ट सिटी बनने के कगार पे है, और कगार पे है नहीं, उसको बननी भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ के लोग बहुत परेशान नज़र आ रहे हैं। आखिर कब तक स्मार्ट सिटी बनेगा मुजफ्फरपुर में?
देखिए, स्मार्ट सिटी सेंक्शन जो है सो नगर निगम के परफॉर्मेंस के आधार पर देश भर में हुआ है, इसमें किसी का योगदान नहीं है। वर्षा सिंह मेयर थी, उस समय में नगर निगम को इस कहते हैं कि स्मार्ट सिटी का दर्जा मिला। तो जो काम तेज़ी से होना चाहिए था वो नहीं हुआ। माननीय मंत्री महोदय विधायक थे, मंत्री थे, इनको प्रयास करना चाहिए था कि जल्दी से जल्दी काम को तेज़ करें, इन्होंने कोई पहल नहीं किया, नीचे से फर्स्ट हो गया। लेकिन जैसे ही ये विधानसभा चुनाव ख़त्म होगा और रिजल्ट आएगा हम लोग के पक्ष में, वैसे ही जो इसका पैसा आया हुआ है, इस पैसा को खर्च कैसे किया जाए, काम कैसे कराया जाए, इस पर हम लोग पूरी ताकत लगाएंगे।
अच्छा, एक आखिरी सवाल विजेंद्र चौधरी जी, एक आखिरी सवाल आपसे ये है कि आप आपने देखा है कि अभी कांग्रेस और जो आरजेडी है और वाम वाम दल है, उनकी गठबंधन हुई है, तो इसको लेके आपने देखा मुकेश सहनी जो कि सन ऑफ मल्लाह कहे जाते हैं, वो काफ़ी नाराज़ चल रहे हैं पार्टी से, आप क्या कहेंगे उनके बारे में?
भाई सवाल क्या है कि राजनीति में इधर जाना उधर जाना ये सब चलता रहता है। तो जिनको जहाँ सीट एडजस्टमेंट होता है वहाँ वो जाते हैं, ये कोई नई बात नहीं है। हर कोई इधर से उधर जाने का सिलसिला चालू रहता है चुनाव के समय में। तो जो कोई भी कर रहा है उसको कोई कमेंट करना उचित नहीं है, क्योंकि ये सामान्य बात है।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद Maha Khabar से बात करने के लिए।
धन्यवाद।
तो ये थी विजेंद्र चौधरी से खास बातचीत और वो उन, उन्होंने उन्होंने ये बोला कि अगर वो इस बार चुन के आएंगे मुजफ्फरपुर विधायक से तो वो मुजफ्फरपुर को स्मार्ट सिटी में तब्दील कर देंगे। नमस्कार, आप देखते रहिए Maha Khabar, आपके साथ मैं था अनीस राज।